बिहार के गया जिले में एक ऐसा गाउं भी है जहां पहुंचते ही आपको बुनाई करने की आवाजे सुनाई देती हैं लेकिन यह गाउं आयाईटियन की फैक्ट्री के नाम से पूरे देश-विदेश में खूब मशूर है इंजीनियरिंग के पढ़ाय के एक्षा रखने वाले प्रतिक छात्र का सपना आयाईटि में दाखिला पाना होता है इस हसीन सपने तक पहुँचने के राह बेहत कठीन और असफलता की कहानियों से भरी हुई होती है लेकिन बिहार में ऐसा गाउं है जहां से पिछले 25 साल में 300 से अधिक इंजीनियर निकल चुके हैं आपको बता दी कि गया जिले के पटवा टोली गाउं में ऐसा एक भी घर नहीं जिसमें कोई इंजीनियर ना हो आप इस बात को सोच सकते हैं कि घर घर में इंजीनियर इस छोटे से गाउं से हर साल दरजनों भर से भी कई गुना अधिके तटपर बसा पटवा टोली गाउं के बच्चों को आयाइटी की राह दिखाने का काम इसी गाउं के आयाइटी ग्रैजुएट्स करते हैं दरसल गाउं के ही आयाइटी ग्रैजुएट्स से मिलकर व्रिक्ष नाम की एक संसा भी बनाई है इस संसा के माध्यम से बच बच्चों को इंजीनियरिंग की किताबे उपलब्ध भी कराती हैं। देश के नामचीन सक्षक बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाते हैं। आपको बता दे कि गया जीले के पटवा टोली गाउं से आयाइटियन निकलने की शुरुवात एक तेस साल पहले हुई थी। गाउं के ज शुतियंद्र ने नव स्केल प्रयास नाम का एक गुरूप भी बनाया जिसके जड़िये गाउं के बच्चों की मदद की जाने लगी। शुरुवात की समय में पटवा गाउं के मात्र तीन बच्चे आयाइटि पहुँचे थे। साल 1999 में साथ और बच्चों का आयाइटि म बन गया। पटवा गाउं की अपनी एक और पहचान कपड़ा बुनाई है। इस गाउं में प्रवेश करते ही आपको बुनाई की खटपड सुनाई देगे। इस गाउं को बिहार का मैंचेस्टर भी कहा जाता है। इस गाउं की अधिक्तम आबादी पटवा जाती के लोग को तैयारी निशुर्त में कराई जाती है। लाइफ सिटीज के लिए गोविन सिंग की रिपोर्ट